नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों फाइनली देश में ही काफ़ी ज़्यादा बड़े स्केल के ऊपर फाइटर जेट का Mass Production करने के लिए जो तैयारियां हैं वे शुरू हो चुकी है, जिससे कि जो भारतीय वायुसेना के ऑर्डर है उनको भी हम टाइम के ऊपर डिलीवर कर सकेंगे। इसके बाद में जो हमें एक्सपोर्ट के ऑर्डर मिलने वाले हैं तो उनको भी हम टाइम के ऊपर डिलीवर करने में सक्षम होंगे। और प्रोडक्शन को लेकर के देश के अंदर एक जो बड़ा रोड मैप है वो तैयार किया जा रहा है। तो अगर आप HAL को देखते हैं तो इन्होंने लगातार कोशिश की है कि हमको पूरी दुनिया से जो एक्सपोर्ट के ऑर्डर हैं वे यहाँ पर मिल सके, जहाँ पर हमारी HAL ने कई देशों में अपना जो Tejas है उसे ऑफर कर रखा है। और इसी के बाद में अब फाइनली यहाँ पर Tejas के प्रोडक्शन को लेकर के भी एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी अपडेट सामने निकल करके आई है, जिसके बारे में मैं आप सबको इस वीडियो में बताऊंगा। और साथ में हमारे Mass Production को लेकर के क्या बड़े प्लान्स है उसके बारे में भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये सब जानने से पहले आप अभी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों Tejas के Mass Production को लेकर के ये जो खबर सामने निकल करके आई है तो इसको टाइम्स ऑफ इंडिया ने कवर किया है, जहां पर इन्होंने ऐसा रिपोर्ट किया है कि अगर HAL को एक्सपोर्ट मार्केट से Tejas का कोई ऑर्डर मिल जाता है तो ऐसे में उसको पूरा करने के लिए हमारी जो HAL है वो एक स्पेशल ऐसी प्रोडक्शन लाइन को खोलेंगे जिसका इस्तेमाल केवल एक्सपोर्ट ऑर्डर को पूरा करने के लिए किया जाएगा। और इसका एक बड़ा इम्पैक्ट आप सबको भारतीय वायुसेना के ऊपर भी देखने को मिलेगा, जिससे कि भारतीय वायुसेना ने पहले से जो 83 Tejas MK1A को खरीद रखा है तो ऐसे में उनकी डिलीवरी में आप सबको कोई भी जो डिले है वो देखने को नहीं मिलेगा। और ये आप में से भी बहुत से लोगों का क्वेश्चन रहता था कि अगर हमको एक्सपोर्ट ऑर्डर मिल गए और इसके कारण भारतीय वायुसेना के जो 83 Tejas MK1A fighter jet delay हो गए तो ऐसे में हमको एक बड़ा नुकसान हो सकता है। तो फाइनली HAL ने आप कह सकते हैं कि इसका आंसर भी यहाँ पर कर दिया है कि भारतीय वायुसेना के जो 83 Tejas MK1A है उनको टाइम के ऊपर डिलीवर किया जाएगा और अगर हमको एक्सपोर्ट ऑर्डर मिलते हैं तो ऐसे में हम एक स्पेशल प्रोडक्शन लाइन को ओपन कर देंगे। और इससे पहले आप सबको ये भी ध्यान में रखना होगा कि हमारे पास पहले से भी ऐसी कई प्रोडक्शन लाइन है जिनका इस्तेमाल हम अपने Tejas के Mass Production के लिए कर सकते हैं। तो अगर आप इन सारी चीज़ों के वे को देखते हैं तो आप सबको देखने को मिलेगा कि ऐसा सिनेरियो यहाँ पर तैयार किया जा रहा है कि जिससे कि देश में आने वाले समय में लगभग 32 से ज़्यादा जो फाइटर जेट है इनको हर साल बनाया जा सके। और इसके बारे में मैं आप सबको डिटेल से भी बताता चलता हूँ। तो देखिए दोस्तों, अगर आप हमारी अभी के लिए प्रोडक्शन कैपेसिटी को देखते हैं तो हमारे पास पहले से ही लगभग जो 32 फाइटर जेट है उनको हर साल बनाने की कैपेबिलिटीज़ मौजूद है। और अगर आप इन सारी प्रोडक्शन कैपेसिटी को ध्यान से देखते हैं तो इसमें सबसे पहले तो हमने एक एलसी डिवीज़न को तैयार कर रखा है जब Tejas का Mass Production शुरू हुआ था, जहां से लगभग जो 8 Tejas है इनको हर साल बनाया जा सकता है। इसके बाद में मैं आपको भारत की बाकी प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ के बारे में बताऊं तो उससे पहले मैं यहां पर यह मेंशन करना चाहूँगा कि जब हमने Tejas का Mass Production शुरू किया था तो उस समय HAL को केवल लगभग जो 40 Tejas है इन्हीं के ऑर्डर दिए गए थे। तो इसी हिसाब से ये जो एलसी डिवीज़न वन या फिर जिसे आप सब एलसी डिवीज़न ए भी कह सकते हैं, तो इसे आठ एयरक्राफ्ट हर साल रोल आउट करने के हिसाब से बनाया गया था। इसके बाद में यहाँ पर वो समय आता है जब भारतीय वायुसेना ने लगभग जो 83 तेजस MK1A की डील है इसको फाइनल किया था, तो उसी समय हमने एलसी डिवीज़न बी या फिर जिसे आप न्यू डिवीज़न भी कह सकते हैं तो उसको भी इनोग्रेट किया था, जिसकी जो इमेज है वो आप सब अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। तो इस प्रोडक्शन लाइन से भी लगभग जो आठ tejas fighter jet है इनको हर साल रोल आउट किया जा सकता है। तो इसी हिसाब से जो हमारे पास बेंगलोर में प्रोडक्शन फैसिलिटी है तो इन्हीं से हम केवल एक साल के अंदर जो 16 फाइटर जेट है इनको रोल आउट कर सकते हैं। इसके बाद में हमारे पास पहले से ही नासिक के अंदर एक प्रोडक्शन फैसिलिटी मौजूद है, जहां से अब तक S U thirty M K I fighter jet को बनाया जाता था। तो इससे भी हम चाहे तो हर साल जो 12 फाइटर जेट है इनको रोल आउट कर सकते हैं। अगर आप किरण हैंगर की भी बात करते हैं तो वहां से भी लगभग जो चार फाइटर जेट है इनको हर साल बनाया जा सकता है। तो अब अगर आप इन चारों प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ को ध्यान से देखते हैं, जहां पर ये प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ भारत के अंदर बनकर के पहले से तैयार है, तो आप सबको देखने को मिलेगा कि एलसी डिवीज़न ए से आठ Tejas, न्यू डिवीज़न से आठ Tejas, किरण हैंगर से चार Tejas और नासिक असेंबली लाइन से हम हर साल बारह Tejas को रोल आउट कर सकते हैं, जिसके बेसिस के ऊपर आप कह सकते हैं कि हमारे पास बत्तीस फाइटर जेट को एक साल के अंदर बना करके तैयार करने की क्षमता है। तो अभी के लिए तो हमारी जो एच है तो वो मलेशिया, इजिप्ट, अर्जेंटीना और फिलीपींस के जो टेंडर है इनके अंदर पार्टिसिपेट कर रही है। और अगर यहाँ से हमको एक्सपोर्ट ऑर्डर मिल जाते हैं तो इनको H L Nashik assembly line से पूरा कर सकती है, जहाँ पर उनका प्लान है कि नासिक के अंदर से लगभग जो पाँच Tejs है इनको हर साल रोल आउट करके एक्सपोर्ट किया जा सकता होगा। और टाइम आने के ऊपर इसको हम आठ Tejs के ऊपर भी ले जा सकते होंगे। और इसके बाद में अगर आप मान लीजिए कि ये जो नई प्रोडक्शन फैसिलिटी भी आठ से लेकर के दस Tejs को रोल आउट करने में सक्षम होती है, तो आप सबको देखने को मिलेगा कि हम हर साल लगभग दस से लेकर के सोलह जो Tejs है इनको एक्सपोर्ट करने में कैपेबल होंगे। तो अब इससे पहले कुछ लोग कमेंट सेक्शन में जा कर के ये कमेंट करके जब हमारे पास पहले से इतनी कैपेबिलिटीज़ मौजूद थी तो क्यों एच ने हर साल तीस Tejs को बना करके भारतीय वायुसेना को डिलीवर नहीं किया, जिससे कि वे चाहे तो केवल दो साल के अंदर I F का लगभग 40 Tejs को खरीदने का जो ऑर्डर था उसको पूरा कर सकते थे। और अब तो हमारे पास ये कैपेबिलिटीज़ और ज़्यादा इंप्रूव हो चुकी है, तो अब एच ने 83 तेजस MK1A की जो डिलीवरी है तो उसको हर साल केवल 16 एयरक्राफ्ट पर ईयर तक करने का प्लान क्यों किया है। तो इसके पीछे का जो बड़ा कारण है वो भी मैं आप सबको बता देता हूं कि हमारे जो Tejas MK2, एम का और टेडी बी एफ जैसे फाइटर जेट है तो इनका जो Mass Production है वो 2026 से पहले शुरू नहीं होगा। तो ऐसे में इस टाइमलाइन से पहले इनकी डिलीवरी को ख़त्म करके एच अपनी जो प्रोडक्शन लाइन है उसको खाली या फिर ड्राई नहीं करना चाहती है। इसके बाद अगर आप Tejas mk2 के Mass Production को देखें तो उससे रिलेटेड कुछ डॉक्यूमेंट्स को HAL के द्वारा रिलीज किया गया था, जहां पर इनका ये प्लान है कि 2026 से ही Tejas mk2 का जो Mass Production है उसे शुरू कर दिया जाएगा। और इसके बाद में इस डॉक्यूमेंट में जो एंटिसिपेटेड बैरिंग है तो उनकी संख्या लगभग 126 के आसपास बताई गई है और हर एक Tejas mk2 के अंदर ऐसे लगभग जो चार बैरिंग्स है इनका इस्तेमाल होने वाला है। तो इस हिसाब से आप यहाँ पर कैलकुलेशन करते हैं तो आप सबको देखने को मिलेगा कि HAL का यहाँ पर ये प्लान है कि हर साल लगभग जो 30 Tejas है इनको डिलीवर किया जा सके और अगर कुछ Tejas mk2 को HAL अपने पास रिजर्व में भी रखती है तो उस हिसाब से भी आप मान करके चल सकते हैं कि 25 से ज़्यादा जो Tejas mk2 है इनको हर साल डिलीवर करना पॉसिबल होगा। और इसी के साथ में HAL ने 2032 तक सारे Tejas mk2 को डिलीवर करने का प्लान किया है, जिससे कि अगर आप इस शेड्यूल को ध्यान से देखते हैं तो यहाँ पर जो पहला Tejas mk2 है तो वो 2027 तक भारतीय वायुसेना को मिल सकता है। और इसके बाद 2032 तक के टाइम पीरियड को आप देखते हैं तो इस हिसाब से डेफिनेटली यहाँ पर जो HAL है वो हर साल मिनिमम जो 25 Tejas mk2 है इनको तैयार कर सकती है। तो दोस्तों ओवरऑल इस सब के बाद अब आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आप HAL के Mass Production को लेकर के एक डिटेल्ड वीडियो चाहते हैं तो उसके बारे में आप कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो लाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।